Distance Education एक ऐसा एजुकेशन का मोड जो आपको फ्लेक्सिबिलिटी देता है अपनी स्टडीज़ को कंप्लीट करने का। अगर आप किसी वजह से आपका स्टडीज़ बीच में छूट गया है या आप रेगुलर कॉलेज जाके स्टडीज़ को कंप्लीट नहीं कर सकते या फिर आप एक वर्किंग प्रोफेशनल्स हैं, तो उस मोड से आप जो हैं अपनी स्टडीज़ को कंप्लीट कर सकते हैं Distance Education के मोड से। बहुत सारे स्टूडेंट्स इंडिया के अंदर इन यूनिवर्सिटीज से जो है कंप्लीट कर रहे हैं अपना एजुकेशन को, और बहुत सारे इससे आप हो तो आप हो सकता है कि आप सोच रहे होंगे इससे करें या ना करें। तो ऐसे में हमको ये चीज़ चेक करना जरूरी रहता है कि जिस university से आपको करना है तो वो university distance education bureau से अप्रूव्ड हो कोर्सेज के लिए, क्योंकि जो Distance Education के कोर्सेज होते हैं वो रेगुलर कोर्सेज के मुकाबले बहुत कम होते हैं, और जो university रेगुलर मोड के अंदर अपने कोर्सेज को ऑफर कर रही है वो डिस्टेंस मोड के अंदर सभी कोर्सेज को ऑफर नहीं कर सकती। बहुत सारे लिमिटेड कोर्सेज हैं जिनको Distance Education से ऑफर किया जा सकता है, और इसके लिए स्पेशल अप्रूवल्स लेने होते हैं यूनिवर्सिटीज़ को, और सभी यूनिवर्सिटीज़ इस चीज़ के लिए ऑथराइज नहीं होती हैं, तो बहुत सारी प्रॉब्लम्स आपको हो सकती है अगर आपने एक अनरिकॉग्नाइज्ड university से जो है वो अपना Distance Education कंप्लीट किया हो। 2023 के अंदर जो है कौन-कौन सी university जो है Distance Education के लिए अप्रूव्ड हैं, आज की इस वीडियो के अंदर इसी के ऊपर बात करेंगे। इसी के साथ इस वीडियो के लास्ट में आपको एक बोनस भी देने वाला हूं जो आपका हेल्प करेगा आपके लिए बेस्ट online university चूज करने में। नमस्कार दोस्तों, मैं अमित शर्मा स्वागत करता हूं आपका अपनी इस नई वीडियो में। इस चैनल के ऊपर आपके लिए बात करते हैं हम करियर कोर्सेज और कॉलेजेस की, और आज की इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं 2023 की Distance Education Approved Universities के बारे में। सो दोस्तों, Distance Education का अप्रूवल चेक करना बहुत ही ज़्यादा आसान है। गवर्नमेंट ने जो है इस चीज़ को बहुत ज़्यादा ट्रांसपेरेंट रखा हुआ है ताकि स्टूडेंट्स को जो है कोई प्रॉब्लम ना हो। टाइम टू टाइम वो नोटिस देती रहती हैं यूनिवर्सिटीज़ को लेकर के, और बहुत ही रेप्यूटेड यूनिवर्सिटीज़ बोल सकते हैं या फिर बोल सकते हैं कि रिकॉग्नाइज्ड university जो हाई रैंकिंग वाली यूनिवर्सिटीज़ हैं सिर्फ उन्हीं को Distance Education का अप्रूवल मिल रहा है। अब Distance Education Approved University का लिस्ट चेक करने के लिए आपको करना है, आपको जाना है ugc distance education bureau की वेबसाइट के ऊपर। अब ये Distance Education Bureau क्या है? Distance Education Bureau वो डिपार्टमेंट है यूजीसी का जो Distance Education को हैंडल करता है। Distance Education Bureau ही यूनिवर्सिटीज़ को कोर्सेज का अप्रूवल देता है कि कौन किन कोर्सेज को university जो है वो रन कर सकती है Distance Education के लिए। तो हम चलते हैं Distance Education Bureau की वेबसाइट के ऊपर और मैं वहां पे आपको बताता कि कैसे आप चेक कर सकते हैं।
सो Distance Education approval का चेक करने के लिए आपको जाना Distance Education Bureau की वेबसाइट पे है, जो कि है deb dot ac dot in। इसके ऊपर जैसे जाएंगे तो इस टाइप का इंटरफेस आपको यहाँ पे मिलने वाला है। आप अगर university की वेबसाइट को देखेंगे तो यहाँ पे होम पेज के ऊपर इस टाइप का इंटरफेस मिलेगा, Online Learning, O D L या स्टूडेंट कॉर्नर के ऊपर। आपको क्या करना है, आपको जाना है स्टूडेंट कॉर्नर के ऊपर, ठीक है। बाकी जगह से चेक कर सकते हैं, लेकिन स्टूडेंट कॉर्नर के ऊपर जा करके आपको ओपन एंड distance Learning के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपको कंप्लीट लिस्ट मिल जाएगा। यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड पे आप देखोगे तो लेफ्ट हैंड साइड में आपको जो है वो स्टेट्स मिल जाएंगी, और उस स्टेट पे जब क्लिक करोगे तो राइट हैंड साइड पे उस स्टेट की सारी रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटीज़ का लिस्ट आपको मिल जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे क्या है, जैसे फॉर एग्जांपल हमको चेक करना है, जैसे मैं कर लेता हूँ यहाँ पे आंध्र प्रदेश का, ठीक है। आंध्र प्रदेश में जैसे क्लिक करेंगे तो आंध्र प्रदेश की जितनी भी ओपन Distance Learning की यूनिवर्सिटीज़ हैं सारी आपको यहाँ पे शो हो जाएंगी। यहाँ से अगर आपको अप्रूवल चेक करना है तो आप नंबर ऑफ प्रोग्राम्स के ऊपर क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको एक कंप्लीट लिस्ट मिल जाएगा सारी डिटेल्स के साथ कि 2023 के लिए किन किन यूनिवर्सिटीज़ का अप्रूवल, सॉरी कोर्सेज का अप्रूवल है। एंड यहाँ पे आप देखोगे अकेडमिक सेशन जुलाई के लिए और रिकॉग्नाइज्ड पीरियड जो है 21 से लेकर 25 तक का ये पीरियड आपको यहाँ पे मिल जाएगा। एंड वन मोर थिंग, एक चीज़ का ध्यान रखिएगा कि जो डिस्टेंस का अप्रूवल है वो एक साल, दो साल, तीन साल या फिर पाँच साल के लिए मिलता है, इससे लंबा नहीं होता है। परमानेंट किसी भी university को अप्रूवल नहीं मिलता है, तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। जैसे फॉर एग्जांपल आपके किसी फ्रेंड ने जो है छः महीने पहले किसी university के अंदर एडमिशन लिया हुआ है, तो ये ज़रूरी नहीं है कि छः महीने बाद भी उसके पास अप्रूवल हो। तो आपने अगर छः महीने के बाद ज्वाइन करना है तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा कि छः महीने के बाद भी, मतलब उस टाइम पीरियड के अंदर भी आप अप्रूवल उसका चेक करें, ठीक है। परमानेंट अप्रूवल किसी भी university के पास नहीं होता है, ठीक है। ये चेंजेस होते रहते हैं, तो हमेशा ही जब भी इनरोल करना है तो उसके हिसाब से करना है। साथ में आप यहाँ पे एकेडमिक ईयर प्लानर भी चेक कर सकते हो, एडमिशन कब से कब तक होना है, एस एल एम कब से डिस्ट्रीब्यूट होना है, असाइनमेंट्स कब सबमिट होनी है, एग्जामिनेशन और हर वो चीज़, ठीक है। ये सारा university ने दे के रखा होता है यहाँ पे, ठीक है। इस तरीके से आप जो है अपनी हर university का जो है अप्रूवल चेक कर सकते हैं, ठीक है। जो ये यूनिवर्सिटीज़ यहाँ पे अप्रूव्ड रहेंगी सिर्फ वही university डिस्टेंस के लिए रिकॉग्नाइज्ड हैं, बाकी कोई भी university रिकॉग्नाइज्ड नहीं रहेगी। इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। इसके अलावा अगर मैं बात करूं कि Online लर्निंग का, तो Online लर्निंग का अप्रूवल जो है वो अलग होता है और डिस्टेंस का अप्रूवल अलग होता है। तो Online लर्निंग का अप्रूवल चेक करना होगा तो आपको Online लर्निंग के ऊपर क्लिक करना है। तो इंटरफेस दोनों का सेम रहेगा, लेकिन अप्रूवल जो है दोनों के अलग अलग होते हैं।
सो, सो इस तरीके से आप जो है Distance Education Approved Universities को चेक कर सकते हैं कि कौन कौन सी university 2023 के अंदर जो है Distance Education के लिए अप्रूव्ड हैं और आप जो है अपने लिए एक राइट university चूज कर सकते हैं। अब यहाँ पे क्वेश्चन आता है कि इतनी सारी यूनिवर्सिटीज हैं इंडिया के अंदर, आप इनमें से कैसे चूज करेंगे, कौन सी university हमारे लिए सही है या आपके लिए एक राइट university है। तो इसके लिए जैसे मैं वीडियो के स्टार्टिंग में कहा था कि मैं आपको एक बोनस दूंगा जिसके थ्रू आप जो है अपने लिए राइट university चूज कर सकते हैं। सो, वो बोनस में मैं आपको एक पोर्टल बताने वाला हूं, वो पोर्टल है COLLEGE VIDYA का। COLLEGE VIDYA एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पे आप 100 प्लस university जो कि अप्रूव्ड हैं Online एंड Distance Education के लिए, उन सभी यूनिवर्सिटीज को कंपेयर कर सकते हो। और सिर्फ कंपेयर ही नहीं, यहाँ पे Distance Education Bureau की वेबसाइट पे आप जो है university का रिकॉग्निशन चेक कर सकते हैं कि कौन सी university अप्रूव्ड है। और COLLEGE VIDYA के पोर्टल के ऊपर जाकर के, जो कि डेडिकेटेड पोर्टल है distance एंड Online universities के लिए, उसके ऊपर जाकर के आप जो है university का पूरी डिटेल निकाल सकते हैं, उसको रैंकिंग देख सकते हैं, कौन से एक्रेडिटेशंस हैं, कौन से अप्रूवल्स हैं यूनिवर्सिटीज़ के पास, अ, कौ-, क्या फीस है, रिव्यू चेक कर सकते हो, प्लेसमेंट में सपोर्ट कर रही है नहीं कर रहे हैं, ई एम आई ऑप्शन भी दे सकते हो, बहुत सारे फीचर्स आपको मिल जाएंगे। और तो और आप जो है यहाँ पे यूनिवर्सिटीज़ को आपस में कंपेयर भी कर सकते हो।
यहाँ पे आपको करना क्या है, बहुत ही सिंपल है। आप जाओगे COLLEGE VIDYA की वेबसाइट के ऊपर, तो आपको जो भी कोर्स करना है, फॉर एग्जांपल आपने करना है एमबीए, तो आप सिंपली एमबीए पे क्लिक करो और छोटा सा बॉक्स आएगा आपके पास डिटेल्स लेने के लिए, ठीक है। वहाँ पे अपना डिटेल्स आपने फिल करना है, नाम, ईमेल आईडी, फ़ोन नंबर और फाइंड बेस्ट university पे आपने कर देना है क्लिक, ठीक है। उसके बाद आपसे मांगेगा कुछ और डिटेल्स, जैसे आप वर्किंग में हैं या नहीं हैं, आपका कितना टाइम आप दे सकते हो, बजट कितना है, आप ई एम आई ऑप्शन आपको चाहिए नहीं चाहिए, आपको डिग्री किस टाइप का चाहिए, ये सारी चीज़ें आपसे पूछेगा। और उसके बाद आपको कुछ बेस्ट यूनिवर्सिटीज़ के सजेशंस आपको निकाल के दे देगा जो आपकी डिटेल्स के अकॉर्डिंग बेस्ट फिट बैठ रहे होंगे। इसके अलावा अगर आपको लगता है कि आपको काउंसलर से बात करने की ज़रूरत है तो आप जो है इनका पर्सनलाइज काउंसलिंग का ऑप्शन ले सकते हैं, जहां पे आपके काउंसलर्स आपके साथ बैठ करके आपको बेस्ट university सजेस्ट करते हैं जो आपके लिए बेस्ट रहेगी। इसी के साथ आप जो है अपनी बेस्ट फिट यूनिवर्सिटीज़ को आपस में कंपेयर भी कर सकते हैं, जिसमें दो, तीन, चार यूनिवर्सिटीज़ को आप आपस में कंपेयर करके अपने लिए बेस्ट university देख सकते हैं, जिसके अंदर आपको हर टाइप से कंपैरिजन मिल जाएगा, जिसमें आप देख सकते हो university का रैंकिंग, university का सैंपल, फीस, अप्रूवल्स, मोड कौन सा है, एवरीथिंग, ठीक है। ये सारी चीज़ें आप इसके ऊपर देख सकते हो।
सो दोस्तों, इस तरीके से आप चेकआउट कर सकते हैं कि कौन सी university आपके लिए राइट है distance education के लिए। सो पोर्टल्स के लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर दे दूंगा, वहां से आप इसको चेकआउट कर सकते हैं। सो दोस्तों, ये था video distance education approved university 2023 के ऊपर कि आप कैसे चेक कर सकते हैं। आई होप वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रहा होगा। अगर इन्फॉर्मेटिव लगा हो वीडियो तो शेयर जरूर कीजिएगा, वीडियो को पसंद आया तो लाइक कीजिएगा एंड अपने क्वेश्चंस को कमेंट बॉक्स के अंदर जरूर मेंशन कीजिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। सो दोस्तों, मैं मिलता हूँ आप लोगों के साथ नेक्स्ट वीडियो के अंदर। टिल देन, जय हिंद।